Hello guys, welcome to study with me channel. Guys, आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की टॉपिक जो है वो tejas mk2 aircraft के ऊपर है। तो गाइस, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा tejas के फीचर्स के बारे में और उसके डिज़ाइन, डेट मीन्स उनके फीचर्स और जितने भी उनके खूबियां हैं, मैं सारे डिटेल्स इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो गाइस, अगर आप भी दिलचस्पी रखते हो ऐसे वीडियो जानने के बारे में, ऐसे टॉपिक के बारे में जानने के लिए, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखना। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे tejas mk2 aircraft के बारे में, जो कि काफ़ी ही ज़्यादा अभी पॉपुलैरिटी मिल रही है उस aircraft को। और ये मैं बता दूं, अगर आप भारतीय हो तो आपको गर्व करना चाहिए क्योंकि tejas mk2 जो है और tejas विमान जो बनाया जा रहा है, aircraft जो बनाया जा रहा है, वो इंडियन डेट मीन्स swadeshi aircraft है। तो गाइस चलिए आज हम इस वीडियो में tejas mk2 के बारे में, इनके डिटेल्स के बारे में इस वीडियो में आगे देखते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले गाइस, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब जरूर कर लेना हमारे चैनल को, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक वीडियो जो आएंगे हमारे चैनल के चैनल के ऊपर उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो चलिए, tejas Mark 2 जिसे मीडियम वेट फाइटर कहा जाता है, रोल मल्टी रोल इसका है, नेशनल ओरिजिन इंडिया है, मैन्युफैक्चरर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। डिज़ाइन ग्रुप की बात करें तो guys, aeronautics development agency, aircraft research and design centre, HAL, defence research and development organisation ने इसे डिज़ाइन किया है tejas Mark 2 को। प्राइमरी यूज़र Indian airforce के लिए बनाया गया है और developed by that means develop किया जा रहा है HAL के द्वारा डेवलप किया। सेंसर एंड एवोनिक्स की बात करें तो गाइस इसमें मल्टी सेंसर डाटा लगा हुआ है, सिस्टम लगा हुआ है, जो कि ऑटोमेटिकली ये इसमें एक इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन रडार भी लगा हुआ है और इंफ्रारेड सर्च डेट मीन्स अगर इस पर कोई भी अटैक आएगा, कोई भी missile इस पर जब छोड़ा जाएगा तो ये पहले ही इसे वार्न कर देगा। डेट मीन्स इसमें वार्निंग सिस्टम लगा हुआ है जो कि पहले ही aircraft को बता देगा कि missile इसकी ओर आ रही है। और इसमें वारफेयर सूट भी दिया गया है और इसे काफ़ी ज़्यादा डिज़ाइन किया गया है नेटवर्क सेंट्रिक वारफेयर कैपेसिटी के। और इसमें एडीए जो प्लानिंग किया है उसमें ए ई एस ए रडार लगा हुआ है मार्क 2 में, tejas Mark 2 में, जो कि electronics and radar development establishment ने इस रडार को, इसे रडार को लगाया है। इंडियन वेरिएंट की बात करें तो ये Rafale's Autosport Thales X guard fibre optic towed decoy system and traffic collision avoidance system भी लगा हुआ है, जो कि इसे M W F that means medium weight fighter भी बनाता है। तो गाइस राफेल में जो लगा हुआ है ट्रैफिक कोलिजन अवॉइडेंस, वो इस tejas Mark 2 में भी लगा हुआ है।
अब जनरल फीचर्स की बात करें तो क्रू इसमें वन और टू है। लेंथ की बात करें तो 14.60 मीटर लेंथ इसका है। विंग स्पैन 8.50 मीटर है, डेट मीन 27 फीट 11 इंच इसका विंग स्पैन है। हाइट 4.886 मीटर है। विंग एरिया 44 मीटर स्क्वायर इसका विंग एरिया है। और इसकी इम्प्टी वेट की बात करें तो 7850 केजी इसका इम्प्टी वेट है। ग्रॉस वेट 11300 केजी है। मैक्सिमम टेक ऑफ वेट है जो 17500 केजी है। और फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो 3400 केजी फ्यूल कैपेसिटी है। इसमें पावर प्लांट किया गया है एक, डेट मीन्स एक इंजन जो लगाया गया है इसमें वो General Electric F four one four J E I N S six E P E turbofan लगाया गया है, जो कि thrust drive that means start में स्टार्टिंग में 58.5 नोट्स की ये थ्रस्ट थ्रस्ट पैदा करता है और स्टार्ट होने के बाद ये 98 नोट्स की थ्रस्ट पैदा करता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इसका मैक स्पीड मैक 2.0 है। रेंज अढ़ाई दो हज़ार पाँच सौ किलोमीटर तक रेंज इसका है। कॉम्बैट रेंज की बात करें तो 1500 किलोमीटर है। फेरी रेंज की बात करें तो साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर फेरी रेंज है with three additional fuel tanks इसमें लगा हुआ है। सर्विस सीलिंग की बात करें तो सात, सत्रह हज़ार तीन सौ मीटर के ऊंचाई पर भी ये सर्विस सीलिंग हो सकता है इसका। अर्मामेंट अर्मामेंट में इसका देखें तो गन्स लगा हुआ है इसमें एक तेईस एम एम का गन लगा हुआ है जो J S H twenty three cannon का गन लगा हुआ है। हार्ड पॉइंट इसमें टोटल एलेवन हार्ड पॉइंट है जिसकी कैपेसिटी सिक्स पॉइंट फाइव टन्स है। एयर टू एयर missile की बात करें तो इसमें mica लगा हुआ रहेगा, आश्रम missile लगा हुआ रहेगा, मेट्योर लगाया जा सकता है और अस्त्र I R और अस्त्र का मार्क वन टू थ्री भी लगाया जा सकता है। एयर टू सरफेस missile देखते हैं तो bhramos, निर्भया, स्टॉर्म शेडो और क्राइस्टल मेजे भी इसमें लगाया जा सकता है। एंटी रेडिएशन missile की बात करें तो रुद्राम वन टू थ्री ये सारे तीनों वेरिएंट भी लगा सकते हैं। बॉम्ब्स में देखें तो इसमें सपोर्ट सी सी आर पी और सी सी I P mode भी लगाया गया है, जिसके कारण precision guided munition spice bomb भी लगाया जा सकता है इसमें। डी आर डी ओ का ग्लाइड बम लगाया जा सकता है, डी आर डी ओ सौ बम लगा इसमें लगाया जा सकता है, लेज़र गाइडेड बम लगाया जा सकता है, सुदर्शन लगाया जा सकता है और, और डी आर डी ओ स्वार्म और अनगाइडेड बम भी इसमें फिट किया जा सकता है। तो गाइज़ इस वीडियो में हमने tejas Mk2 के फीचर्स और इसमें कौन-कौन सी मिसाइलें लगे हुए हैं, इनके कितने फीचर्स होते हैं that means और इनके क्या लेंथ है, क्या वे तो इसके पूरे जो डिटेल्स होते हैं मैंने आपको इस वीडियो में बताया। तो गाइज़ मैं आपको बता दूं, तेजस मार्क टू जो है वो fourth generation, that means four point five generation का fighter jet है, जो कि सबसे लाइट कॉम्बैक्ट aircraft है, दुनिया का सबसे एल सी ए aircraft है, that means light combat aircraft है। तो गाइज़ गवर्नमेंट ने, indian government ने इसे 48,000 में 83 लाइट कॉम्बैक्ट aircraft को डील किया है HAL के साथ, जो डील हो चुका है। और Indian air force को तेजस मार्क टू aircraft बहुत जल्द ही दिया जाएगा HAL के तरफ से डील के अनुसार। तो गाइज़ जो स्वदेशी तेजस मार्क टू है वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी भी है इसकी और काफ़ी ज़्यादा इसको आकर्षक बनाते हैं। इसमें जितने भी फीचर्स जो अपग्रेड किए गए हैं इस aircraft को, काफ़ी नया फीचर्स इसमें दिया गया है ताकि ये और भी खतरनाक हो सके और एक ये मल्टी रोल जो Indian air force में अपना पोजीशन निभाएगा। तो इस, इसका जो है मा-, तेजस मार्क टू का, तो गाइस इसमें तेजस मार्क टू जो भी aircraft है वो मिराज 200, MiG29 और जितने भी है जगुआर, ये सब सारे aircraft का जगह लेने वाला है तेजस मार्क टू। इसलिए अब और गाइस इसके बाद जो aircraft इंडिया swadeshi, that means India aatmanirbhar bharat के द्वारा जो बनाए जा रहे हैं वो एमका aircraft है। That means एमका aircraft जो होने वाला है वो फिफ्थ जनरेशन के ऊपर होने वाला है और उस पे काम भी स्टार्ट हो चुका है बहुत पहले ही, और इसे काफ़ी जल्द ही 2024-25 तक इसे शोकेस किया जा सकता है, इसे दिखाया जा सकता है इसके फीचर्स को। तो गाइज़ अगर वीडियो आपको एमका के ऊपर चाहिए तो आप कमेंट में बता देना, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। तो गाइज़ अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, इस वीडियो को हर जगह पे आप शेयर करो, कमेंट करो और प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। और हाँ गाइज़, वीडियो को बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है, तो इसलिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, ताकि मैं भी और अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहूँ आप सभी के लिए। Thank you so much guys for watching this video.